हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए क्लास में। अगर आप किसी भी प्रकार के कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं जहां पे संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, चाहे वो यूपी ट्रिपल एस सी हो जाए, यूपीएससी हो, लेखपाल हो, अभी आप पेट की तैयारी कर रहे हैं, जो भी कुछ, सब के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट ब्रह्मास्त्र वीडियो होने वाली है। लगभग 100 से 150 क्वेश्चन में हम कवर करेंगे और सारे के सारे आए हुए क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित है? भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित है? तो संसदीय शासन व्यवस्था आपको पता है, हमारे यहाँ संसद के सांसद के चुनाव होते हैं और संसदीय शासन व्यवस्था अपने यहाँ पे स्थापित है। ठीक है, अगला देखिए, भारत की संविधान सभा में कुल कितने सदस्य हैं? तो आप लगाएंगे थ्री एट नाइन, तीन सौ नवासी सदस्य हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, तिरानवे संविधान संशोधन से प्राथमिक शिक्षा का मौलिक अधिकार किस क्षेत्र में जोड़ा गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अनुच्छेद 21 ए में प्राथमिक शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया है। ठीक है, ये अधिकार क्या है कि आपको शिक्षा जो है, जो आपके पिताजी हैं माताजी, उनकी जिम्मेदारी है कि वह अपने बच्चों को शिक्षा देंगे ही देंगे और आपको भी शिक्षा मिलेगी। इसलिए देखिए हमारे यहाँ बिल्कुल फ्री शिक्षा का प्रावधान है, एट्थ क्लास तक आप आराम से फ्री पढ़ सकते हैं। ठीक, प्राथमिक शिक्षा की बात की जा रही है यहाँ पे। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, एक समान नागरिक संहिता का उल्लेख भारत के संविधान में कहाँ किया गया है? तो आप इसमें लगाएंगे नीति निर्देशक तत्वों में किया गया है, नीति निर्देशक तत्वों में। पांचवा नंबर देखिए, भारत के संविधान का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो संविधान सभा के द्वारा निर्माण किया गया। अगला देखिए, भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं। भारत के में चुनाव का संचालन कौन करता है? तो चुनाव आयोग करता है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन लेकिन पता होना चाहिए। उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो कैसे होता है? तो उपराष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के द्वारा होता है। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं, हमारे जो नीति निर्देशक तत्व हैं। भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किस भाग में किया गया है? तो भाग तीन में किया गया है। हम आपको पढ़ा भी चुके हैं आपके मौलिक अधिकार क्या हैं, मौलिक कर्तव्य क्या हैं, सारी वीडियोस अपने चैनल पे हैं, आप जाइए साइड में प्लेलिस्ट खोलिए राज्य व्यवस्था की और आराम से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। अगला देखिए बारहवां क्वेश्चन, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया? तो इसका आप बी लगाएंगे, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया। संविधान सभा का जो अध्यक्ष है वो कौन था? अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, एक्चुअल में यहाँ पे दो अध्यक्ष थे, एक अस्थाई और एक स्थायी, दो अध्यक्ष थे। ठीक है, दोनों फिलहाल तो राजेंद्र प्रसाद हम यहाँ पे लगा रहे हैं, लेकिन अगर आप डिटेल जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे जाके राज्य व्यवस्था पूरी पढ़िए, समझाया गया संविधान के बारे में पूरी डिटेल जानकारी दे रखी है। अगला देखिए, समवर्ती सूची में वह विषय जो अब क्या जो तो राष्ट्रीय व स्थानीय दोनों दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, भारतीय राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति के लिए आपको कम से कम थर्टी फाइव ईयर्स यानी पैंतीस वर्ष की आयु तो चाहिए ही होगी। भारत का संविधान कब अंगीकृत किया गया? तो 26 नवंबर हमने आपको पूरा पढ़ाया हुआ है डिटेल में, उन्नीस सौ उनचास में तैयार हो गया था, लेकिन 26 जनवरी को लागू करने के पीछे भी कुछ कंडीशनें थी, ये सब हमने डिटेल में बताया है, आप वीडियोस देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जम्मू व कश्मीर को किस अनुच्छेद द्वारा विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? ठीक है, तो ये थी अनुच्छेद 370, हालांकि अब ये समाप्त हो गई है, आपको पता होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान के चवालीसवें संशोधन द्वारा कौन सा अधिकार मौलिक मौलिक अधिकारों की श्रेणी से हटा दिया गया? तो संपत्ति का अधिकार जो है वो अब आपका मौलिक अधिकार नहीं है। अगला देखिए, भारत की न्याय व्यवस्था में सबसे ऊपर कौन है? तो सर्वोच्च न्यायालय सबसे ऊपर है। सर्वोच्च न्यायालय किसी को भी फटकार लगा सकता है, आपको पता ही है। अगला देखिए, संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो इसमें भाषाओं से है, आठवीं अनुसूची में भाषाओं की बात की गई है। अगला देखिए, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन हिस्सा लेते हैं? तो इसका सी वाला आप लगाएंगे, संसद के सदस्य, राज्य विधानसभाओं व केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं से निर्वाचित सदस्य सभी लोग हिस्सा लेते हैं। भारत में संविधान की व्याख्या करने का अधिकार किसके पास है? सर्वोच्च न्यायालय के पास है, क्योंकि सबसे ऊपर कौन है? सर्वोच्च न्यायालय ही है। ठीक है, अगला देखिए, भारतीय संविधान में तो एकल नागरिकता का हमारी प्रावधान है, ठीक, हम सभी लोग भारतीय हैं, ठीक, धर्म आपके अलग हो सकते हैं लेकिन जो आपकी नागरिकता है वो कौन सी है? एकल नागरिकता है। अगला देखिए 24 नंबर, धन विधेयक निम्न में से कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है? तो केवल लोकसभा में प्रस्तावित किया जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य सरकारों को भंग किया जा सकता है? तो आप लगाएंगे अनुच्छेद नंबर 356, राज्य सरकार को भंग किया जा सकता है। अगला देखिए, मौलिक अधिकारों का रक्षक का कार्य कौन करता है? तो सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय दोनों करते हैं। अगर आपके कोई मौलिक अधिकार हैं, आपका हनन हो रहा है, तो आप दोनों न्यायालयों की शरण में जा सकते हैं। राष्ट्रपति के पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं वो दिलाते हैं राष्ट्रपति के पद की शपथ, ये आपको पता ही होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को कार्य अवधि की समाप्ति से पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है। कब कब हटाया जाता है? तो संसद महाअभियोग चलाएगी, इतना आसान नहीं होता हालांकि एक्चुअल में, लेकिन अगर राष्ट्रपति बहुत ज़्यादा गलतियां कर रहा है, सही नहीं है, तो उस पर महाअभियोग चला वाला कि अगर महाअभियोग सिद्ध हो जाता है तो फिर राष्ट्रपति को उसकी कुर्सी से हटाया भी जा सकता है। ठीक है, अगला देखिए 29 नंबर, आपातकालीन स्थिति की घोषणा के कितने दिनों के अंदर संसद की अनुमति आवश्यक है? तो यहाँ पर आप लगाएंगे एक महीने के अंदर आपको संसद की अनुमति जो है वो मिलनी चाहिए, तब आपका आपातकाल जो है वो लगा, लगाया जा सकता है। किसी विधेयक पर संसद के दोनों सदनों में मतभेद होने पर संसद की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति बुलाएगा। अगर मतभेद हो गया है दोनों सदनों के बीच, राष्ट्रपति बुलाएगा। चुनाव में मताधिकार की आयु कितनी है? सबको पता है, अट्ठारह साल के अगर आप हो जाते हैं तो आप वोट डाल सकते हैं जाके। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितनी आयु तक अपने पद पर काम कर सकते हैं? तो पैंसठ वर्ष तक काम कर सकते हैं, इसका डी विकल्प सही है।
नए राज्यों की स्थापना की शक्ति किसको प्राप्त है? तो नए राज्यों की स्थापना की शक्ति संसद को प्राप्त है। कोई भी नया राज्य संसद बना सकती है, ठीक है। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष जो हमारे होते हैं वो संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। अगला देखिए, केंद्र व राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन संविधान की किस अनुसूची में मिलता है? केंद्र और राज्य के बीच जो शक्तियों का विभाजन होता है वो किस अनुसूची? तो सातवीं अनुसूची में होता है। और भाषाओं वाला किसमें होता है? आठवीं अनुसूची में होता है। सात में रिवीजन करते चला करिए। निम्नलिखित में से किस सदन का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं है? तो राज्यसभा सदन का जो अध्यक्ष होता है वो राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। मूल अधिकारों को संशोधित करने का अधिकार किसका है? जो आपके मूल अधिकारों ने कौन संशोधित कर सकता है? तो संसद करेगी। कोई भी कानून बनना है, कुछ संशोधन होना है, जो भी है वो कौन करेगी? संसद करेगी। भारतवर्ष में पंचायती व्यवस्था का आरंभ 1956 में गठित एक विशेष समिति को अनुशंसाओं के आधार पर किया गया था। बताइए उस समिति का क्या नाम था? उस समिति का क्या नाम था? नाम था बलवंत राय मेहता समिति। इसका पहला विकल्प आपका सही है। भारत की संचित निधि पर किसका नियंत्रण होता है? तो भारत की संचित निधि पर नियंत्रण होता है संसद का। राज्यसभा को निम्न में से किस विषय में लोकसभा के समान अधिकार प्राप्त नहीं है? राज्यसभा को निम्न में से किस विषय में लोकसभा के समान अधिकार प्राप्त नहीं है? तो आप लगाएँगे बी, वित्त विधेयक का जो मामला होता है उसमें अधिकार समान प्राप्त नहीं है। अगला देखिए 41, पंचायत राज प्रणाली में सर्वोच्च स्तर पर कौन सी संस्था होती है? तो आप लगाएँगे डी, जो जिला परिषद आपकी होती है वो होती है पंचायती स्तर पर। अगला देखिए, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, बिना सोचे आपको लगा देना है। लोकसभा में सबसे अधिक सदस्य किस राज्य के हैं? तो सी लगाइए आप, उत्तर प्रदेश के, क्योंकि उत्तर प्रदेश काफ़ी बड़ा राज्य है दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी सारी सीटें भी हैं, अगला सीट्स भी हैं। अगला देखिए, राज्यपाल पूर्ण रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। पंचायती राज व्यवस्था का सबसे <clears throat> निम्न स्तर कौन सा है? सबसे निम्न स्तर कौन सा है? तो आप लगाएँगे ए, ग्राम सभा एवं ग्राम पंचायत। उत्तराखंड राज्य का जो उत्तरांचल यानी उत्तराखंड का जो राज्य का गठन है वो कब हुआ? तो ये हुआ था 9 नवंबर 2000 में। लोकपाल बिल किससे संबंधित है? तो आप लगाएँगे उच्च पदों के दुरुपयोग से, यानी अगर कोई बड़े पद का दुरुपयोग करता है तो लोकपाल बिल है उसके लिए। अगला देखिए, संसद अधिवेशन को संचालित करने का प्रति मिनट का खर्च कितना, आप समझिए आप, प्रति मिनट का अट्ठारह सौ रुपये का खर्चा आता है जब संसद अधिवेशन को संचालित करना है। राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा नामित सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं बारह, ठीक है। पचास पे हम लोग पहुँच गए हैं। अगर आप सुन रहे हैं तो अभी तक यहाँ पे टिके हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, खाते पीते रहिए, बीच में चिप्स विप्स लेके बैठा करिए। अगला देखिए, संविधान की भूमिका में समाजवादी धर्मनिरपेक्ष एकबद्धता शब्द कौन से संशोधन से जोड़े गए? तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उससे ये सारे के सारे शब्द जोड़े गए थे। ये शायद हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर के आसपास हुआ था शायद सर, हाँ ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन। अगला देखिए, केंद्रीय मंत्रियों को शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति शपथ दिलाएगा केंद्रीय मंत्रियों को, ठीक है। अगला देखिए बावन नंबर, किस राज्य में राष्ट्रपति शासन संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लगाया जा सकता है? तो राज्य में राष्ट्रपति शासन जो लगेगा वो लगेगा अनुच्छेद 356 के तहत, ठीक है।
भारत के सर्वोच्च न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में किस वर्ष में कार्य किया? तो किस वर्ष में कार्य किया? 1969 में कार्य किया। बिना किसी पूर्व सूचना के संसद सदस्य सदन में प्रश्न पूछ सकता है, तो आप इसमें लगाएंगे शून्य काल में, ठीक है। भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर क्या कहलाता है? तो आप लगाएंगे राष्ट्रपति कहलाता है। क्या कहलाता है? राष्ट्रपति। फिर देखिए 56 नंबर, स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो ये थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। आपको याद होना ही चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप शिक्षा पढ़ रहे हैं तो शिक्षा मंत्री तो सर आपको पता ही होना चाहिए। 57 नंबर, मौलिक अधिकारों पर निम्न में से किसके द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं? तो आप लगाएंगे सी, राष्ट्रपति के द्वारा आपके जो मौलिक अधिकार हैं उन पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। वर्ष 2002 में भारत के शिक्षा मंत्री कौन थे? तो आप लगाएंगे प्रोफेसर मुरली मनोहर जोशी जी, ठीक है। स्वतंत्र भारत में प्रथम शिक्षा आयोग जो है वो क्या हुआ? तो डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग जो है वो भारत का प्रथम शिक्षा आयोग था। अगला देखिए, भारत में आंतरिक इमरजेंसी की घोषणा प्रथम बार किस वर्ष की गई थी? तो 1975 में की गई थी। उस समय इंदिरा गांधी जी थी हमारी प्रधानमंत्री, ठीक है। उसके बाद भारत के किस राष्ट्रपति को इस पद पर एक साथ दो बार रहने का गौरव मिला? तो एक साथ दो बार रहने का गौरव मिला है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को। अगला देखिए, राज्य में केंद्र का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो जाहिर सी बात है, राज्य में केंद्र का प्रतिनिधित्व केंद्र का राज्यपाल होता है, वही आपको शपथ दिलाता है, जो भी नेता वगैरह होते हैं, मुख्यमंत्री की शपथ, ये सब राज्यपाल ही दिलाता है, तो सबसे ज़्यादा राज्यपाल ये केंद्र का व्यक्ति होता है, ठीक है। अगला देखिए 63 नंबर, उच्चतम न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है, प्रधान न्यायाधीश की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी है? तो दोस्तों आप सी लगाएंगे, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। मौलिक संविधान में कितनी भाषाओं को क्षेत्रीय भाषाओं का दर्जा दिया गया? तो आपको बता चुके हैं, पहले 18 थी, बाद में 22, तो कुल मिला के यहाँ मौलिक जो संविधान है उसमें 18 को ही दर्जा दिया गया है। भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया निम्न अनुच्छेद से की गई। संविधान में संशोधन के लिए अनुच्छेद है अनुच्छेद 368, 368। लोकसभा के प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो ये हुए थे उन्नीस सौ बावन में। 26 जनवरी 1965 को किस भाषा को भारत की प्रधान भाषा का दर्जा दिया गया? सबको पता है, हिंदी को दिया गया है दोस्तों, ठीक। 2003 में यह क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन आप देखिए, हमारे राष्ट्रीय ध्वज में सफ़ेद रंग का क्या महत्व? ये ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सफ़ेद रंग किसे दिखाता? सत्य एवं शांति को दिखाता। किस संशोधन के द्वारा शिक्षा जो राज्य का विषय था को समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया? यह है हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन, ठीक है। अगली बार पार्लियामेंट को एक वर्ष में कम से कम कितनी बार मिलना होता है पार्लियामेंट? तो आपको कम से कम दो बार तो मिलना ही पड़ेगा, दो सत्र तो होते ही होते हैं। गरीबी उन्मूलन के द्वारा प्रत्येक आंख से प्रत्येक आंसू पोंछने की कामना किसने की थी? ठीक है, तो ये आप लगाएंगे गांधी जी ने की थी। किसने की थी? गांधी जी ने। राज्यपाल के सामान्य कार्यकाल की अवधि कितनी होती है? तो राज्यपाल की वही पाँच वर्ष होती है दोस्तों। और मौलिक अधिकार के संशोधन के लिए कौन अधिकृत है? तो आप लगाएंगे पार्लियामेंट, आपके मौलिक अधिकारों का संशोधन वो कर सकती है।
सेवेंटी फाइव नंबर देखिए, उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कौन निश्चित करता है? तो भारत सरकार यानी राष्ट्रपति करेगा, ठीक है, यानी आप इसका लगा देंगे बी वाला। उसके बाद ताशकंद घोषणा से संबंधित प्रधानमंत्री, तो संबंधित प्रधानमंत्री थे शास्त्री जी, आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, निम्न में किनका वेतन आयकर से मुक्त है, जिस पर टैक्स नहीं लगता है? तो राष्ट्रपति का जो वेतन होता है उस पर कोई टैक्स नहीं लगता। अभी आपने देखा होगा बीच में एक विवाद हो गया था, हमारे जो राष्ट्रपति जी थे उन्होंने कह दिया था मैं इतनी सैलरी मिलती है और वो भी टैक्स में चली जाती है, लेकिन एक्चुअल में जो राष्ट्रपति का वेतन होता है उस पर कोई टैक्स लगता ही नहीं है और इसलिए वो विवादों में आ गए थे, ठीक है। अगला देखिए 78 नंबर, इक्यासी वर्ष की आयु में कौन भारत का प्रधानमंत्री बना? 78 क्वेश्चन नंबर, इक्यासी वर्ष की आयु में, तो इक्यासी वर्ष की आयु में गुलजारी लाल नंदा जी बने थे, ठीक है। अगला देखिए 79, भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन बने रहे? तो ज्योति बसु जी। अगला है, दूसरे देशों में भारतीय मूल के प्रवासी भारतीयों को सरकार भारतीय नागरिकता देगी, जिससे इसका डी वाला विकल्प लगाइए, उपयुक्त सभी के लिए निवेश कराने में, व्यापार में वृद्धि, रिश्ते अच्छे होंगे, सब कुछ अच्छा होगा, इस वजह से ये उपयुक्त सभी आप लगा लें। 81 नंबर है, निम्न में से कौन लगातार सबसे लंबे समय तक उपराष्ट्रपति और फिर राष्ट्रपति रहा? डॉक्टर राधाकृष्णन जी, बिना सोचे लगाइए। अगला देखिए, अन्य पिछड़े वर्ग में आरक्षण करने का श्रेय जाता है किसे? तो यह है बी मंडल आयोग को। अगला देखिए, राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि कितनी होती है? पाँच वर्ष होती है सर, पता होगा आपको। अगला है, 1975 में राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा किसने की थी? तो आप लगाएंगे बी फखरुद्दीन अली अहमद जी ने। अगला देखिए, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो सरदार पटेल साहब थे भारत के पहले उप प्रधानमंत्री। लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो आप लगाएंगे डी पाँच सौ बावन। भारत में पंचायती राज व्यवस्था कब प्रारंभ करी गई? तो आप लगाएंगे 1959 में पंचायती राज व्यवस्था। अगला नंबर है, भारत में लोकसभा के लिए अब तक कितनी बार चुनाव हो चुके हैं 2019 तक? तो आप लगाएंगे डी यानी 17 बार। फिर देखिए, बारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो ये लगाएंगे आप B doctor C Rangarajan ji थे। अगला देखिए, भारत का वह प्रधानमंत्री जिसने चीन की कभी यात्रा नहीं की। भारत की वह प्रधानमंत्री जिसने चीन की यात्रा नहीं की वो थी हमारी इंदिरा गांधी जी, ठीक है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन से हैं? तो आप लगाएंगे डी बी बी टंडन जी, ठीक है। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो ये होता है दोस्तों छः वर्ष। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष होता है। केंद्रीय मंत्रिमंडल में वित्त मंत्री, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल में वित्त मंत्री पी चिदम्बरम, हालांकि अब थोड़े से वित्त मंत्री जो है वो चेंज हो गए हैं, तो ये क्वेश्चन आप आराम से अपना देख लें, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर पी चिदम्बरम जी नहीं है तो उपयुक्त में से फिर आप कोई नहीं लगा दें, ठीक, क्योंकि ये जितने भी केंद्रीय मंत्रिमंडल है उसे चेंज कर दिया गया था, तो फिर आप देखते रहें, ठीक है।
अगला देखिए, भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र, जितने भी मंत्रिमंडल है या मंत्री वगैरह हैं, इन सबको आप ध्यान से देखें, ठीक है, क्योंकि ये चेंज हो गई है पूरी मंत्रिमंडल, तो आपको पता होना चाहिए शिक्षा मंत्री कौन है, वित्त मंत्री कौन है। अब आप तो मान लिया पुराना याद करके घूम रहे हैं तो आपका क्वेश्चन गलत भी हो सकता है, तो आप इस पर गौर करें और जो नई लिस्ट पूरी है उसे आप अपने रूम में चिपकाएँ और याद भी करें उसे, ठीक है दोस्तों। अगला देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94, भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देगा? तो उपराष्ट्रपति को त्याग पत्र देगा। किसी भी सरकार की छुआछूत को किस अनुच्छेद के द्वारा असंवैधानिक घोषित किया गया है? तो यह सी अनुच्छेद 17। संविधान का कौन सा अनुच्छेद 14 वर्ष तक की अवस्था के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान करता है? पहले भी आपको बता चुके हैं, आर्टिकल 45 है, अनुच्छेद 45, 14 वर्ष तक बिल्कुल फ्री शिक्षा है, खाइए पीजिए, मिड डे मील मौज कीजिए। बयालीसवें संविधान संशोधन संविधान को किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? तो मौलिक कर्तव्य जोड़े गए हैं 51 ए में, ठीक है, बाद में जोड़े गए। ये पूरी वीडियो डिटेल में हम पढ़ा चुके हैं। ऐसा था कि उन्होंने बाद में जब हुआ तो उन्होंने बताया उन्नीस सौ छिहत्तर के आसपास इमरजेंसी वगैरह लगी तो बताया गया कि हर भारतीय के कुछ मौलिक कर्तव्य भी होते हैं, तो अपने कर्तव्यों का आपको पालन करना है, तो उसके लिए फिर ये अलग से जोड़े गए 51 का में, तो ये आपको पता होना चाहिए। पूरा पढ़ा चुके हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है राज व्यवस्था वाली, वहाँ पे जाके अगर आप पढ़ेंगे तो ये सब हम आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए 98 नंबर, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक पद पर रह सकते हैं? पैंसठ वर्ष तक रह सकते हैं, पहले भी आपको बता चुके हैं, ठीक है। संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं पूर्व सोवियत संघ से लिए गए हैं मौलिक कर्तव्य हमारे, ठीक है। संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? 100 अपना हो गया है, इनमें से कोई सक्षम नहीं है संसद को भंग करने के लिए। आप चाहें तो खुश हो लिया करिए, तालियां बजा लिया करिए, थोड़ा माहौल चेंज हो जाएगा और बाकी लगातार पढ़ते रहिए। अगला देखिए, राज्यसभा का सभापतित्व कौन करता है? तो आप इसका लगाएंगे उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापतित्व करता है। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन होता है? तो आप लगाएंगे संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? अच्छा, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, ठीक है। दो लोग थे, हम आपको पहले ही बता चुके हैं, राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष थे और सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष थे, ठीक है दोस्तों। अगला देखिए 103 नंबर, सांसदों द्वारा गांव के समग्र विकास के लिए कौन सी योजना बनाई गई है? सांसदों द्वारा विकास के लिए गांव के कौन सी योजना बनाई गई है? तो आप लगाएंगे सांसद आदर्श ग्राम योजना, इसका ए वाला विकल्प बिल्कुल सही है। अगला देखिए, किस संविधान संशोधन के द्वारा मताधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था? तो ये डी वाला विकल्प इसका सही है। इकसठवां संविधान संशोधन जब हुआ था तो घटा के आयु कर दी गई थी कितनी? 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो आप बी लगाएंगे, 12 सदस्य मनोनीत कर सकता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन किसमें है? तो अभी आपको बताया 51 ए में मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर के आसपास। भारतीय संघीय प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं? तो आप इसका सी वाला लगाएंगे। सी का मतलब 135, 135 का मतलब शक्तियों का बंटवारा, स्वतंत्र न्यायपालिका और लिखित संविधान, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए 108, 108 है, राज्य के प्रमुख तत्वों में कौन शामिल नहीं है? राज्य के प्रमुख तत्वों में कौन शामिल नहीं है? तो संप्रभुता शामिल नहीं है। अगला क्वेश्चन है 109, <clears throat> देखिए लोकसभा में सदस्य चुने जाने के लिए एक व्यक्ति की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो 25 वर्ष आपकी आयु होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रारंभिक शिक्षा को प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार बनाता है? 21 ए है, हर बच्चे को शिक्षा मिलेगी 14 वर्ष तक के। भारत में मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो आप लगाएंगे डी, विधायिका के प्रति उत्तरदायी होता है। संविधान के किस संशोधन बिल द्वारा मताधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया? आपको पता होना चाहिए, इकसठवां संविधान संशोधन ये था, अभी ऊपर बताया था आपको। भारतीय दंड संहिता का कौन सा अध्याय वातावरण को स्वास्थ्य के लिए हानिकारक बनाने के लिए जुर्मानों से संबंधित है? तो आप इसमें लगाएंगे ए वाला अध्याय लिखा हुआ है, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है। ये एक्चुअल में एक्स का मतलब आपको बता दें 10 होता है और उससे पहले ये फोर्थ लिखा, यानी यहाँ पर टोटल इसका मतलब है अध्याय 14। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा 375 और 376 के विषय क्या हैं? तो ये आपको पता होना चाहिए। 376 बलात्कार से संबंधित होता है, ठीक है, ये बहुत ही खतरनाक धारा होती है, इसमें फिर जमानत भी होनी आदमी की मुश्किल हो जाती है, बीस बीस साल की सजा होती है अगर कोई व्यक्ति नाबालिग है तो। इनमें से कौन सा विषय संघ सूची का एक हिस्सा है? तो आप लगाएंगे रेल सेवा संघ सूची का हिस्सा है। किस वर्ष में शब्द समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता, एकता और अखंडता संविधान की प्रस्तावना में शामिल किए गए? तो ये भी वही जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था हमारा, हुआ था 1976 में, उसी समय काफ़ी कुछ जोड़ा गया था, अखंडता वगैरह जोड़ा गया, हमारे मौलिक कर्तव्य जोड़े गए, ये सब कुछ जोड़ा गया। देखिए यूपीएसआई 2017 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। अगला देखिए, सूचना अधिकार, सूचना का जो अधिकार है, लोग कहते हैं हम आरटीआई भरेंगे और जानकारी निकालेंगे। 2005 के तहत लोक पदाधिकारियों के दायित्वों को क्या वर्णित किया गया है? तो आप लगाएंगे बी धारा 4(1। ठीक है दोस्तों, ये वाला इसका विकल्प सही है। अगला देखिए, राष्ट्रपति शासनादेश राज्य का बजट किसे प्रस्तुत करता है या किया जाता है? तो आप लगाएंगे लोकसभा। किसे लगाएंगे? लोकसभा। अगला देखिए, पंचायती राज प्रणाली में श्रेणी संरचना होती है। पंचायती राज प्रणाली में श्रेणी संरचना होती है 3, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। भारतीय दंड संहिता की धारा 53 किस विषय से संबंधित है? तो ये है बहकाव। अगर आप किसी को बहकाते हैं और किसी को गुमराह करते हैं तो फिर आपके लगेगी आईपीसी की धारा 53, आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, 2017 में निम्न अधिकारी में से किस मौलिक अधिकार के रूप में मान्य कर दिया गया था? तो लगेगा डी, निजता का अधिकार। ठीक है दोस्तों, भारत की प्रतिरक्षा और सुरक्षा से जुड़े किस संगठन का ध्येय है? उद्यम, निष्पक्षता, सच चरित्रता। ठीक है, तो इसमें आप लगाएंगे केंद्रीय जांच ब्यूरो, जिसे बोलते हैं सीबीआई। अगला देखिए, सूचना अधिकार का अधिकार के तहत किस सूचना अधिकारी से सूचना न मिलने पर कितने दिनों के भीतर एक सूचना प्रार्थी प्रथम अपीलीय प्राधिकरण के पास अपनी अपील दर्ज करा सकता है? तो अगर आपको कोई सूचना नहीं मिलती है जब आप आरटीआई भरते हैं तो फिर क्या करेंगे आप, पूरा नियम है तीस दिन के अंदर, ठीक है, आपको तीस दिन के अंदर सूचना मिलेगी मिलेगी नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, अपनी जो अपील है उसे दर्ज करा सकते हैं। किसी भी जानकारी आपको चाहिए है, यहाँ तक कि किसी की पर्सनल लाइफ को छोड़ के आपको कुछ भी जानकारी चाहिए अपने देश से रिलेटेड, चाहे वो हमारे प्रधानमंत्री जी से रिलेटेड ही क्यों ना हो, आपको वो जानकारी मिलेगी और तीस दिनों के अंदर मिलेगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, आय कर अधिनियम की किस धारा के तहत आय से कटौती की जा सकती है? तो इसमें आप लगाएँगे धारा 80। ठीक, फॉर्म भरा जाता है और फिर आय से कटौती हो जाती है, तो इसलिए लोग फॉर्म भी भरवा देते हैं ताकि आपकी आय जो है वो ना कटे। दोस्तों अगला देखिए, यदि किसी कार्यस्थल यदि किसी कार्यस्थल पर कर्मचारियों की संख्या ज़्यादा है तो भारत में स्थित सभी कार्यस्थलों में महिला यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध निवारण अधिनियम के अंतर्गत दिए गए दिशा निर्देशों का क्रियान्वयन करना होगा। तो आप लगाएँगे दस इसमें, ठीक है, 2017 में यह क्वेश्चन आया है। जिस केंद्र शासित प्रदेश को अपनी विधानसभा नहीं होती जिसकी, उसके प्रशासन का दायित्व किसका होता है? तो आप लगाएँगे निकटतम राज्य की सरकार का। अगला देखिए, भारतीय अपराध जाँच विभाग जिसे सीआईटी बोलते हैं का जनक किसे माना जाता है? तो आप लगाएँगे राय बहादुर पंडित शंभुनाथ जी को माना जाता है। विधायकों की संख्या की दृष्टि से भारत की सबसे छोटी विधानसभा कहाँ सी है? तो यह पुडुचेरी की सबसे छोटी विधानसभा है। उसके बाद 129 देखिए, वर्ष में उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब हुई? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई हमारे 1950 में। उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकते हैं? उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकते हैं? तो छः महीने तक अगर राष्ट्रपति नहीं है या कोई समस्या है तो छः महीने तक उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है। किसी भी विषय पर समान मतदान होने पर संसद के किसी भी सदन के स्पीकर द्वारा मत डालने को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है मतदान करना, यानी वोट डालना। भारतीय दंड संहिता की धारा 415 420 का संबंध किससे है? सबको पता होगा सर, आप धोखाधड़ी करेंगे तो आप 415 420 के बीच में नपेंगे। 420 बहुत खतरनाक लोग नंबर भी इसीलिए कहते हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा 405 से 409 किससे संबंधित है? ये अपराधी विश्वास भंग, अगर आपने किसी को धोखा दिया है, ठीक है, एक्चुअल में ये जितनी भी है 405 से 409 420 वाली जो भी है, तो अगर आपने किसी का विश्वास भंग किया तब आपको फिर 405 से 409 की धारा के तहत <clears throat> लपेटा जाएगा सर। फिर क्या? अगला देखिए, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में दल बदली के आधार पर पात्रता रद्द करने का प्रावधान है? तो यह है दसवीं अनुसूची, यानी आप पार्टी बदल के कहीं और चले गए, आपकी पात्रता भी रद्द करी जा सकती है। किस मौलिक अधिकार का लक्ष्य सामाजिक विभेद का उन्मूलन करना है? तो समानता का अधिकार है सामाजिक विभेद का उन्मूलन करना। यदि किसी नागरिक के सूचना अधिकार अधिनियम के तहत अपील और दूसरी अपील के उपाय समाप्त हो गए हैं तो वह संविधान के अनुच्छेद कौन से अनुच्छेद के तहत उच्चतम न्यायालय में जा सकता है? तो आप जाएँगे आर्टिकल 32 यानी अनुच्छेद 32 के तहत आप अपील कर सकते हैं और जा सकते हैं उच्चतम न्यायालय में।
निम्न में से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है? आप लगाएंगे सी, वन्य पशु एवं पक्षियों की सुरक्षा आती है। अगला देखिए, किस वर्ष में नगर निगम के प्रावधानों से युक्त बारहवीं अनुसूची को संविधान से जोड़ा गया? तो आप लगाएंगे सी, उन्नीस सौ बानवे, ठीक है। अगला है, भारतीय पुलिस सेवा कंधों की पट्टियों पर एक तमगे का इस्तेमाल करती है। इनमें से कौन सा तमगा वरिष्ठ भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारियों के लिए तमगे के रूप में प्रयुक्त नहीं होता है? तो आप लगाएंगे अशोक चक्र, ठीक है, जो वरिष्ठ भारतीय पुलिस सेवा उनके लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। इनमें से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है? तो आप लगाएंगे कैदियों का एक राज्य से दूसरे राज्य में स्थानांतरण समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। तो ये आप देख रहे थे पूरा संविधान से रिलेटेड ढेर सारे क्वेश्चन, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपके काम के होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पूरा भारतीय संविधान एवं राजनीतिक व्यवस्था इसमें कवर कर दिए गए हैं। 140 के करीब क्वेश्चन है। पेट वगैरह जो लोग पेपर आने वाला है 20 तारीख को lekhpal के आगे आप तैयारी करेंगे, या फिर यूपी ट्रिपल एस सी या यूपीएससी में जो भी क्वेश्चन आते हैं उन सब के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वन वर्ड सारे क्वेश्चन यहाँ पे ला दिए गए हैं। इसके अलावा भी कई सारी वीडियोस अवेलेबल हैं जो हिस्ट्री की हैं, राष्ट्रीय आंदोलन की हैं, सब कुछ है, ठीक। प्लेलिस्ट वाइज अवेलेबल हैं, जाके देख लीजिए। हम मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।